ओम श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे सपनों के बारे में। तो मनुष्य के जीवन में सपनों का बहुत महत्व बताया गया है। तो अगर आपके सपनों में यहाँ वस्तुएँ दिखाई देती है तो आपको होगा लाभ। तो आज इस वीडियो में पंद्रह ऐसी वस्तु के बारे में बात करूँगा। अगर आपके सपनों में यहाँ वस्तुएँ दिखाई देती है तो आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें, आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सर्वप्रथम मैंने लिखा है ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पहला, अनाज भरना। अगर आप स्वयं को अनाज भरते समय देख रहे हो सपने में तो आपको धन धन की प्राप्ति होगी। अनाज यानी कि अन्नपूर्णा माता। दूसरा नंबर पे आग देखना, आग यानी कि अग्नि। तो समस्त देवी देवता का मुख है अग्नि, तो इससे भी धन धन की प्राप्ति होती है, धन लाभ होता है। तीसरे नंबर पे ऊँट देखना, ये भी लाभ की प्राप्ति होती है। चौथे नंबर पर दूध पीना, दूध में भगवान शंकर का वास माना जाता है, चंद्रमा का वास माना जाता है, जो कि बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होती है, धन की प्राप्ति होती है। पांचवें में पर्वत में चढ़ना, पर्वत जहाँ मंत्र जाप का बहुत अच्छा लाभ प्राप्त हो जाता है, हजारों गुना फल मिलता है पर्वतों में। तो हमारे ऋषि मुनि कहाँ जाते थे? पर्वतों में। तो सपनों में देखना तरक्की पाना। छठवें नंबर पे पर्वत से गिरते देखना, तो यहाँ भी धन की प्राप्ति होती है। सातवें नंबर पे बांसुरी बजाना, भगवान के प्रिय मानी जाती थी बांसुरी भगवान श्री कृष्ण की, तो यहाँ भी तरक्की का माना जाता है संकेत। बादल देखना, यहाँ भी धन धन की प्राप्ति होती है। झंडा देखना, यहाँ भी धन की प्राप्ति होती है, क्योंकि आपने देखा होगा घर के ऊपर लगाते हैं झंडा, तो ये भी बहुत अच्छा माना जाता है। सांप देखना, तो यहाँ भी धन की प्राप्ति होती है। हाँ, अगर सांप काट रहा है तो फिर वो आपको कष्ट आते हैं, परंतु खाली देखना तो यहाँ पे धन की प्राप्ति होती है। रोते हुए देख, किसी को रोते हुए देख रहे हो या स्वयं को रोते हुए देख रहे हो तो यहाँ बहुत अच्छी बात है, आपको खुशी मिलने वाली है। तराजू देखना, तराजू में भगवान बुध ग्रह का वास माना जाता है, तो व्यापार में आपको लाभ की प्राप्ति होती है, लाभ होता है। आप अपने घर में भी ला सकते हैं तराजू, आप प्रतिदिन पूजा करें तराजू का, तो आपका जीवन में व्यापार में लाभ की प्राप्ति होगी। हाथी में सवार देखना, तो ये भी लाभ की प्राप्ति होती है। शमशान घाट देखना, तो यहाँ दीर्घ आयु यानी कि आपकी आयु लंबी होती है। तो ऐसे सपनों का बहुत महत्व बताया गया है। अगर आपको सपनों में ऐसे ऐसे चीज़ें दिखती है तो आप घबराए मत। आप भगवान शिव का ओम नमः शिवाय का जाप करें 108 बार, तो आपके लिए अच्छा ही होगा। यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।